हेलो हेलकम बैक स्पेंग्स आज हम लोग एक नया टॉपिक स्टार्ट करने जाएंगे वह हैं इंटरवो कोश्चन के उपर मैंने इंटरवो कोश्चन के उपर मैं पहले दो तीन वीडियो दिये थे आज होब आप लोग ने देखा होगा अगर नहीं देखा हुआ तो प्लीज एक बाद चेक कर लिजी तो आज का जो हम लोग टॉपिक देखेंगे वह हैं बेसिक स्टिंग इंटरवो कोश्चन के उपर तो इंटरवो में बहुत सारा स्टिंग का उपर रिलेटेट कोश्चन पूश्चते हैं तो आज हम लग उसके उपर डिस्कॉशन करेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो मैं इस वीडियो को टूडर को स्टार्ट करने के पहले मैं आप लोग को एक इन फॉमेशन देना जाता हूं जो है मेरा online course इस start हो चुका है तो यह पर आपको CCNA and CCNP and CCNA Security भगर यह पर आपको मिल जाएगा इसके साथ आपको यह पर lab tactical and study material भी मिल जाएगा जो CCNA and CCNP का जो course duration है only three months का है एंड प्लास और डेट और टाइम अल्ली पॉर्ट तर सैटरडे एंड सांड़ी होगा रात आठ बज़े से स्टार्ट हो जाएगा और नया बैट्स एब्री मंथ से स्टार्ट हो जाए है एंड इसके बाद यह पर बहुत सारा कोर्सेज यह पर अबलेबल हैं जैसे हैं Microsoft Server 2012 तो जिन लोग यह कोर्स करने में कोई भी इंटरस्टेट है तो प्लीज इस इमेल आईडी में आप ट्रिपलाई करिए एंड आप खाहाँ पर रहते हैं आप कौन सा कोर्स सीखना चाहते हैं आपका लास्ट क्वालिपिकेशन क्या है एंड आपको कोई भी कॉन्टाक नमबर दे दीजिए हम लोग आपके साथ कम्म्निकेशन करेंगे देन इसके बाद आप लोग को कोई भी मेल करने में कोई इशू आ रही है कोई भी पॉब्लम आ रही है आप ने टॉकिंग गुरुजी नाम से एक फेस्बूक का पेज है आप वह पर भी जाके इनफॉर्मेशन ले सकते हैं कोई भी पॉब्लम नहीं होगा अगर आप लोग अभी तक ने टॉकिंग गुरुजी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजी या पर आपको ने टॉकिंग रिलेटेड फूल वीडियो मिल जाएगा बेसिक टू एडवन्स लेवल तक एम प्रेस अबेल आइकन अगर आप लोग के लिए तो प्लीज लाइक करें श्यार करें और कमन करें तब भी मुझे पता चलती है मेरा वीडियो आप लोग के लिए कितना है फूल करती है अगर मेरा चैनल में आप पहले से सब्सक्राइब है तो थैंक यू सो मुझ तो चलिए शुरू करते हैं बेसि switching interval question and answer तो देखें first question हम लोग को क्या है तो देखें why do we need switch हम लोग switch किस लिए चाहिए तो देखें to extended land to allow multiple device in a land to get rid of from a single collision domain to create VLAN IE multiple broadcast domain तो यह सब को लिए हम लोग को switch चाहिए तो कैसे है तो हम लोग कोई भी multiple device को हम लोग land के साथ connected कर सकते हैं यहापर हम लोग भीलेन बगड़ा केट कर सकते हैं यहापर टू लैंको extended करने के लिए मुझे switch चाहिए चाहिए नहीं तो नहीं होगा यह सब के लिए हम लोग को switch चाहिए चाहिए देर इसके पाद जो दो नंबर question के ऊपर देखते हैं वाट अधा बेसिक डिफारेंस बीटूइन एल लेट टू अन लेट त्री स्विच चो लेट टू स्विच अन लेट त्री स्विच में हम लोग का स्विच डिफरेंस क्या है तो देखिए बहुत स्विच डिफरेंस है तो देखते हैं क्या क्या है लेट टू स्विच डिल्स विट फ्रेम लेट टू स्विच डिल्स विट फ्रेम बट लेट त्री स्विच डिल्स विट फ्रेम और पैकेट बोथ दोनों के लेके जाती है द physical interface of layer 3 switch, तो देखे क्या है layer 2 switch में हम लोग physical interface में हम लोग IP ऐसाइन नहीं कर सकते हैं, but layer 3 switch में हम लोग IP को assign कर सकते हैं, and layer 2 switch provides ONLY switching, và layer 3 switch support both switching & routing, layer 2 switch ONLY switching के जैसे हम लोग काम कर सकते हैं, and layer 3 switch में हम लोग switching भी कर सकते हैं राउटिंग भी कर सकते हैं तो ज्यादा बेनिफीट होगा हम लोग को लिए लेयर 3 स्विच तो लेयर 3 स्विच में हम लोग सब कुछ कर सकते हैं जैसे लेयर 2 में करते हैं बाट लेयर 2 से लेयर 3 बहुत ज़ड़ा एडवांस हैं तो इसके लिए ज्यादा तर corporate जगह में, office में और बहुत सारा जगह में हम लोग देखते हैं layer 3 switch but layer 2 switch भी हम लोग देखते हैं कोई-कोई जगह में तो देखे इसके बाद हम लोग का next question क्या है तो देखे what are the basic function of a switch what is the basic function क्या है switch का तो देखे forwarding a frame based on destination mac address to reach destination then इसके बाद build mac address stable based on source mac address to forward frame built a loop free layer to network to provide return path by using stp stp का full for my spanning tree protocol देखे क्या क्या है तो देखे मैं आप लोग के लिए एक बाद फिर से repeat कर देता हूं तो तो देखे forwarding a frame based forwarding a frame based on a destination mac address to reach destination then build mac address stable build mac address stable mac address का एक table create होती है जो देखे build mac address stable based on a source mac address to forward frame then इसके बाद build a loop free layer to network जो layer to network में हम तो देखे build a free loop loop create होती है तो देखे इसके बाद हम लोग phone number question को देखे है phone number question क्या है how does switch forward frame so switch कैसे forward करते है frame को देखे switch forward frames a frame after seeing the destination mac address of the frame and comparing the mac address to its mac address stable to take proper forwarding destinations so यह क्या बोल दी है तो देखे इसके बाद हम लोग five number question में जाता है तो देखे है what is the unknown unicus flooring unknown unicus flooring क्या है यह interview में पूश्ट दिया है तब आपको बोलना परेगा if the switch received a frame which destination mac address is unknown to switch that is there no entry of that mac address in camp table switch simply forwarding the copies of frame out of its own port export export the port from which it is it has received मतलग क्या है इसका तो देखे if the switch received frame which the destination mac address is unknown destination mac address क्या है और भी खुज भी नहीं पाता then इसके बाद that is there no entry of that mac address in camp table switch simply forwarding the copies of frame out of its all ports export that port the port from which it receives limits then इसके बाद हम लग six number question में जाते हैं तो देखते हैं what is the broadcast what is the broadcast क्या है so तब आपको बोलना परेगा if the broadcast mac address of a frame जो है frame fff.ffff.ffff.ffff जो broadcast का जो frame हरते हैं क्या है तब आपको मोलना परेगा if the destination mac address of a frame fff switch forwards that frame as a l2 broadcast frame out of its all ports इसके बाद seven number question में हम लोग क्या है what is the mac address table of a switch and its function what is the mac address table mac address table क्या है and switch कैसे इसको function करते है so mac address table is the table where switch store or learn mac address according their interfaces on which it has been received to take proper forwarding destination sorry decision mac address क्या है mac address table is the wire switch store or learn mac address according their interfaces on which it has been received to take proper forwarding decision then इसके बाद हम लोग जो देखते है what is the default aging time of mac address table जो mac address table का जो aging time होती है क्या होती है जो default timing तब आपको बोलना परेगा 300 seconds जो होती है aging time of mac address table का then इसके बाद what is switches virtual interface जो हम लोग जो बोलता है switching virtual interface का full form है short form है SBI आपको सुना होगा जो SBI क्या है SBI का full form क्या है आप interview में पूछ सकते हैं then आपको बोलना परेगा switches virtual interface so switches virtual interface क्या होती है तो देखते हैं तो चलिए यह virtual interface in a layer to switch to assign IP address and to provide IP connectivity SBI are based on villains ie for every villain there can be SBI तब आपको यह बोलना परेगा जो SBI क्या है then आपको बोलना परेगा a virtual interface in a layer to switch to assign IP address and to provide IP connectivity SBI are based on villains ie for every villains there can be a SBI इसके बाद थर्म लोग 10 number question में जाते हैं why do we need IP and layer to switches why do we need IP and layer to switch तब आपको बोलना परेगा to allow telnet and SSS access to switch and to allow IP management protocol SNMP is an MP then इसके बाद हम लोग जानते हैं 11 number question what is the difference between switch and half switch and half में क्या difference क्या है तो दीके half almost यह totally obsolete हो किया है so market से so half में बहुत सारा fault था जैसे switch में नहीं है तो देखते हैं क्या है half में half works layer 1 while switch works at layer 2 half come करते layer 1 में and switch come करते layer 2 में half provides single collision domain while every port of switch is a separate collision domain separate collision domain and half deals with single where switch deals with frame then इसके बाद switch is more intelligent than half and switch maintenance stable half has no table जैसे हैं तो देखें switch का ज्यादा तो अभी use होती है switch half totally obsolete हो गया है तो half से switch बहुत intelligent है and switch एक maintain करती है table and half यह maintenance नहीं करती है है table कोई भी table maintenance नहीं करती है and half में जो और एक पॉब्लम था आप मान लीजिए कोई भी packet को A से B तक आप कोई भी भेजना चाते हैं वो क्या करेगा particular A से D तक packet को forward नहीं करेगा A करेगा B को भी करेगा C को भी करेगा D को भी करेगा तो मतलब आपके total हर जितना PCS सब के पास किये फाइल्स automatically चला जाएगा तो हम तो चाते हैं only for A के साथ B एक के साथ D कोई हम लोग शेयर करेंगे फाइल को तो यह हम आप आटोमेटिक कर दे दिए बट स्विच ऐसा नहीं करते हैं सब्सक्राइब करते हैं पर्टुकलर को हम लोग बोल देंगे जो हां यह से लेकर पर्टुकलर टी तकी मुझे सोस्टूटेशन डेस्टिनेशन में बेल दूंगा यह ओटमेटिक एस से लेके बीट तरकी यह फाइल को शेयर करेगा बाकि जितना सारा जितना यूजर है बा मार्केट से अभी आप हाप कहा पर भी नहीं देखेंगे ज्यादा तर सब जगा में हम लोग स्विच देखते हैं सो यह होती है इंटरबू कोशन के ऊपर आई होप आप लोग को अच्छा लागा होगा इंटरबू कोशन इस वीडियो को आप जरू लाइक करिए और दोस्त पहली बात देख रहा है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइक्रोन को भी प्रेस कर लिजिए यहाँ पर आपको नेटवकिंग रिलेटर फूल वीडियो मिल जाएगा डेसिक टू एडवांस लेबल तर आप लोग कौनसा नेटवक टॉपिक के ऊप करके मैं आप लोग को रिप्लाइब काने के लिए दोस्तों प्लीस मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरू करिए और बेल आइकन को भी प्रेस करिए और इस वीडियो को लाइक करना ना भोलिए दोस्तों आज के लिए इतना है थैंक्स पर वाचिए